देखो बच्चों, नया chapter application of derivative chapter number six है बच्चों ये फ़र्स्ट बुक के अंदर। एक अच्छा चैप्टर है, एक अच्छा वेटेज कवर करता है बट ध्यान रखने वाली बात क्या होगी इस साल 2020-21 के सेशन के अंदर सिलेबस रिवाइज किया गया है तो आप लोगों को ध्यान होना चाहिए दो एक्सरसाइज 6.1 जो कि है रेट मेजरमेंट एंड एक्सरसाइज 6.4 जो कि है अप्रोक्सीमेशन ये आपके सिलेबस में नहीं है एट प्रेजेंट इस चीज़ को ध्यान में रखना है। तो ओवरऑल पाँच एक्सरसाइज थी, दो एक्सरसाइज आप लोगों की हट चुकी है बच्चों। तीन एक्सरसाइज के ऊपर वर्क करना है, दो एक्सरसाइज माइनर है और एक एक्सरसाइज आपकी मेजर होगी। 6.2 जो कि है आपका इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फ़ंक्शन 6.3 जो कि है टेंजेंट नॉर्मल और एक लास्ट एक्सरसाइज है 6.5 जो कि है आपका एप्लीकेशन ऑफ़ डेरिवेटिव का important part maxima and minima जहाँ से सिक्स मार्क का एक क्वेश्चन लगातार पूछा जाता रहा है। इस साल भी पूरे चांसेस हैं, एक वर्ड प्रॉब्लम सिक्स मार्क की आप लोगों से पूछी जाएगी। बहुत मेहनत करनी होगी वहाँ पर, बहुत एफर्ट करना है। मैं आप लोगों को पूरी प्रैक्टिस दूँगा। दो से तीन लेक्चर मैंने उसके लिए डिज़ाइन किए हैं बच्चों, क्योंकि एक अच्छा वेटेज वहाँ से कवर होता है। नाउ जो दो एक्सरसाइज है हमारी सिक्स पॉइंट टू और सिक्स पॉइंट थ्री इसमें सबसे पहले बच्चों हम सिक्स पॉइंट थ्री को स्टार्ट करेंगे, ओके? 6.2 और 6.5 को हम एक साथ लेंगे, उसका रीजन है क्योंकि उसके अंदर कुछ पैटर्न जो है दोनों के अंदर कॉमन चलता है। तो पहले 6.3 एक्सरसाइज जो कि है आपकी टेंजेंट नॉर्मल, यहाँ से हम लोग स्टार्टिंग ले रहे हैं, ओके? इस चैप्टर का वेटेज भी दिमाग के अंदर होना चाहिए। ओवरऑल वेटेज जो 2020 के अंदर 90-20 में जो पूछा गया कि वेटेज वो था one plus one plus six, एक एक नंबर के दो क्वेश्चन और साथ में एक छह नंबर का एक क्वेश्चन पूछा गया जो कि बेस्ट था मैक्सिमम मिनिमा के ऊपर। जैसा कि मैंने कहा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो 6.3 एक्सरसाइज टेंजेंट नॉर्मल से हम लोग स्टार्टिंग लेंगे बच्चों। देखो बच्चों एक्सरसाइज 6.3 स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, टेंजेंट एंड नॉर्मल। टेंजेंट और नॉर्मल क्या चीज़ है पहले इसको थोड़ा समझते हैं, इसके इक्वेशंस और ये सारी चीज़। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का पार्ट है, नो डाउट सारी चीज़ें डेरिवेटिव के थ्रू डिस्कस होंगी। तो y is equal to f of x, अगर बच्चों कोई भी एक कर्व है, कोई भी एक फंक्शन आपको दिया जाए एनी कर्व, तो इस कर्व के ऊपर किसी पॉइंट पर एक्स वन वाई वन पर एक लाइन जो कि इस पॉइंट को टच करते हुए और इस कर्व को टच करते हुए अगर हम खींचते हैं तो यही लाइन आपकी कहलाती है टेंजेंट। और पॉइंट क्या है आपके पास? पॉइंट होगा x one y one, point x one y one. तो tangent at a point on the curve y is equal to f of x, ये आपका बनता है। अब सबसे पहले इस टेंजेंट का जो स्लोप है उसकी अगर हम बात करें, इस टेंजेंट के स्लोप की अगर बात करें, यूँ तो हमें पता है थीटा, और इस थीटा के रेस्पेक्ट में स्लोप को हम लोग जनरली रिप्रेजेंट कर देते हैं m is equal to tan theta के साथ। लेकिन बात है यहाँ डेरिवेटिव की, तो डेरिवेटिव के साथ स्लोप ऑफ टेंजेंट को किस प्रकार से लिखा जाएगा, इस चीज पर सबसे पहले हम लोग आए, फिर उसके बाद हम इक्वेशन की बात करेंगे। Equation of tangent at a point, इस टेंजेंट की इक्वेशन, लेकिन उससे पहले स्लोप मैं क्लियर कर देता हूं। स्लोप ऑफ टेंजेंट किस प्रकार से आप लोग कैलकुलेट करेंगे, y is equal to f of x, कोई भी एक फंक्शन होगा एक कर्व, और उसका डिफरेंशिएशन करते हुए डेरिवेटिव आप लोग फाइंड करेंगे at a point, dy by dx at a point x one y one, ये कहलाएगा बच्चों आपका slope of tangent, slope of tangent. जब स्लोप हमारे पास आ जाता है तो उसके बाद आप इक्वेशन ऑफ टेंजेंट को रिप्रेजेंट करेंगे y minus Y one, वही टू डी वाला जो लाइन का इक्वेशन होता है वही है। देखो वहां पर हम लोग क्या लिखते हैं, y minus y one m x minus x one, m slope of line को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन हम यहाँ लाइन की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं टेंजेंट की। तो टेंजेंट का जो स्लोप है वो हमेशा आप dy by D x से रिप्रेजेंट करेंगे, dy by d x at a point P and x minus x one. ठीक है, यहां पर एक चीज और काम की बात मैं अगर बता दूं बच्चों, दिमाग में रखना, काफी सारे क्वेश्चन इसके साथ हम लोग करेंगे। देखो अभी थोड़ी देर के लिए अगर हम इस कर्व को भूल जाएं तो ये एक लाइन है अपने आप में, ये लाइन है, और इस लाइन के स्लोप की अगर बात करें तो m is equal to theta अगर गिवन है तो tan theta से, और अदरवाइज पॉइंट आपके पास गिवन है, मान लो ये लाइन दो पॉइंट से पास कर रही है तो ये सब चीजें टू डी में हमने पढ़ी है। इसका स्लोप कैसे निकालते हैं, y two minus y one upon x two minus x one. लेकिन जब यही लाइन, लाइन वही है, लेकिन ये लाइन इस बार क्या हो रहा है, कर्व को टच कर जाती है, तो उस केस के अंदर स्लोप ऑफ टेंजेंट बनेगा, वो बनेगा आपका dy by D x से। बट फाइनली अगर हम देखें तो जो टेंजेंट और लाइन की अगर हम बात करें, ये चीज तो एक ही है बच्चों। अगर मैं बात करूं slope, slope of line which passing through a two point, तो उसका स्लोप ये होगा, और मैं बात करूं स्लोप ऑफ टेंजेंट की, तो इसी लाइन का जो स्लोप है आप वो यहां से भी निकाल सकते हैं। तो दोनों सेम होंगे, dy by D x और इस वैल्यू को आप सेम कह सकते हो। बस ये है कि जब अगर फंक्शन आपके पास है, कर्व आपके पास है, तो dy by D x यहां से, जो कि टेंजेंट के स्लोप को रिप्रेजेंट करेगा। क्वेश्चन के टाइम ये सारी चीजें अपन फिर से डिस्कस करने वाले हैं। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट स्पेशली ये पार्ट आप लोगों को बहुत अच्छे से याद रखना है, एट ए पॉइंट हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखें बच्चों, देखो बच्चों जिस तरीके से टेंजेंट को हमने डिस्कस किया उसी तरीके से नॉर्मल भी थोड़ा सा एक पार्ट है, इसको भी और देखें। Equation of normal at a point x one y one. तो नॉर्मल एक्चुअल में टेंजेंट पर केवल एक परपेंडिकुलर लाइन है बच्चों, इस पॉइंट P पर एक्स वन वाई वन पर अगर हम बात करें तो।
तो ये तो है कहलाएगा आपका टेंजेंट और ये कहलाएगा आपका नॉर्मल। नॉर्मल और टेंजेंट के बीच का रिलेशन अगर हम लोग देखें तो क्या है बच्चों, वो ध्यान से देखो, बहुत are perpendicular to each other. और जब टेंजेंट का स्लोप हमें पता है, टेंजेंट का स्लोप अभी अभी मैंने बताया, टेंजेंट का स्लोप है आपके पास dy by d x at a point P, okay. तो सोचे सबसे पहले कि नॉर्मल का स्लोप क्या होगा। ये कंडीशन आप लोगों ने पढ़ रखी है, दो लाइन आपस में अगर परपेंडिकुलर है तो m one m two is equal to minus one. तो अगर इसको एम वन नाम दे दें और एम टू नॉर्मल के स्लोप की बात करें तो वो क्या होगा, minus one upon m one, यानी minus slope of normal, slope of normal आप लिख सकते हैं बच्चों minus one upon M one कितना है, d y by d x, d y by d x at a point P. और इक्वेशन ऑफ नॉर्मल की अगर बात करें हम लोग, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, तो वो क्या बनेगा, इस point x one y one पर y माइनस वाई वन, और यहाँ क्या लेते हैं हम लोग, slope minus one upon d y by d x at a point P x one y one into x minus x one. तो दो चीज़ें याद रखनी है नॉर्मल के लिए, एक तो नॉर्मल का slope minus one upon d y by d x at a point P, और इसी नॉर्मल की इक्वेशन की अगर बात करें तो ये फार्मूला। इन दोनों फार्मूले की हेल्प से आप किसी भी नॉर्मल के क्वेश्चन को बड़ी आसानी से डिस्कस कर पाएँगे। आगे देखें, फिर कुछ कंडीशंस हैं बच्चों, जैसे if tangent is parallel to x axis, अगर मैं बात करूं कोई भी टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल है, y is equal to f of x curve आपके पास है और ये हो जाता है टेंजेंट, ये एक्स एक्सिस। तो पैरेलल होने का मतलब है जब टेंजेंट कोई एंगल ही नहीं बना रहा है बच्चों, यहाँ पर थीटा की वैल्यू जीरो, टेन जीरो जीरो, तो d y by d x equal to क्या होगा, जीरो। ये बहुत अच्छे से याद रखो, क्वेश्चन में दिया जाता है कि टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो तुरंत दिमाग में क्लिक होना चाहिए condition d y by d x equal to zero. फिर इसी तरीके से इसका अपोजिट केस अगर हम ले लें, if tangent is parallel to y axis this time, ये वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस के केस में क्या होगा, 90 डिग्री क्रिएट हो रहा है, देखो tan, tan 90 infinite, but for calculation ध्यान रखें आप लोग ये वाला पार्ट काम में लेंगे, d x upon d y equal to zero, reciprocal relation से ये चीज जीरो आ जाएगी। इनफाइनाइट को क्या लिखोगे, वन बाई जीरो, जस्ट इसका रेसिप्रोकल क्या बना, d x by d y, तो one by zero, zero by one, finally zero. तो इन कंडीशंस को हम क्वेश्चंस के अंदर यूज में लेंगे। फिर एक छोटा सा पार्ट और आता है आपका एंगल बिटवीन टू कर्व्स, कुछ अच्छे क्वेश्चंस हैं इसके ऊपर, थोड़ा सा इस पार्ट को समझें।
कोई भी दो कर्व अगर बच्चों मान लो दिए हुए हैं, ये पहला कर्व C1 ये दूसरा कर्व C2 और इन दोनों कर्व के बीच जो एंगल क्रिएट हो रहा है, अगर हम उसको डिस्कस करना चाहें तो क्या प्रोसेस होगा, मेथड क्या होगा, कंप्लीट इसके ऊपर ध्यान देना। सबसे पहला काम होगा, जो भी दो कर्व आपको दिए गए हैं साइमल्टेनियस, उनको सॉल्व करते हुए आप इंटरसेक्शन पॉइंट पे फोकस करेंगे बच्चों, उसको कैलकुलेट करेंगे, वो आ, आता है, मान लेते हैं x one y one. Okay, दिए गए दोनों कर्व के इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट आएगा और वहाँ से आपका ये इंटरसेक्शन पॉइंट क्रिएट होगा। अब बात ये आती है कि एंगल की, तो इस इंटरसेक्शन पॉइंट के ऊपर कर्व फर्स्ट के ऊपर स्लोप ऑफ टेंजेंट फाइंड करेंगे, फिर कर्व C2 के ऊपर स्लोप ऑफ टेंजेंट फाइंड करेंगे, और इन दोनों टेंजेंट्स के बीच जो एंगल बनेगा एक्चुअली वही आपका एंगल कहलाएगा, एंगल बिटवीन टू कर्व। दूसरा केस भी कंसिडर होता है, ये थीटा, ये 180 माइनस थीटा, तो एब्सोल्यूट वैल्यू के साथ इसको हम प्रेजेंट करेंगे। तो फाइनली जो फॉर्मूला बनेगा बच्चों वो होगा tan theta is equal to mod m one minus m two upon one plus m one m two. अब एम वन एम टू क्या है सोचो जरा थोड़ी देर के लिए। मान लो एक कर्व आपको दिया हुआ है y one is equal to f one x, दूसरा कर्व है आपके पास y two is equal to f two x. तो इस एम वन एम टू का मतलब है slope of tangent on the first curve at a point P x one y one. इसका डिफरेंशिएशन करते हुए, sorry y is equal to ऐसे इसको f one f two, d y by d x find करोगे। अब d y by d x find करते हुए इस पॉइंट के ऊपर आप एम वन निकालेंगे और पहले कर्व से, और इसी प्रकार सेकंड कर्व से आपको क्या मिल जाएगा, एम टू मिल जाएगा। रही कंडीशंस की बात, दोनों कर्व ऑर्थोगोनली एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, यानी कि 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं, तो एक कंडीशन बहुत अच्छे से जानते हैं हम लोग, m one m two is equal to minus one. ये कंडीशन और याद रखना, जब C1 और C2 एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट कर रहे हैं उसकी कंडीशन बड़ी कॉमन कंडीशन है। तो इन सब छोटे-छोटे पॉइंट्स के साथ कुछ अच्छे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। देखो पहले नॉर्मल क्वेश्चन लेते हैं, एक सिंपल सा, जिससे आप slope of tangent, slope of normal, equation of tangent and equation of normal कैसे फाइंड करने वाले हैं वो चीज देखते हैं। Find the slope of normal, इसने नॉर्मल का स्लोप पूछा है, लेकिन हम सारी चीज डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन के थ्रू। स्लोप ऑफ टेंजेंट पहले आएगा, देन स्लोप ऑफ नॉर्मल की बात करेंगे। और टू द कर्व, कर्व का इक्वेशन पैरामेट्रिक फॉर्म में है, at theta is equal to pi by four उसको डिस्कस करना है। तो पैरामेट्रिक स्लोप ऑफ नॉर्मल निकालने के लिए slope of tangent at first यानी कि dy by d x required होगा बच्चों। डिफरेंशिएशन ऑफ पैरामेट्रिक फॉर्म हम लोगों ने एमओडी के अंदर पढ़ा, बहुत सिंपल। देखो थीटा के रेस्पेक्ट में दोनों इक्वेशन को डिफरेंशिएट करेंगे, dx by d theta Three a cos square theta और कॉस थीटा का कितना हो जाएगा बच्चों? Minus sine theta. Equation number one दे देना इसको। Y का करते हैं d y by d theta. Three a sine square theta और साइन थीटा का डिफ्रेंशिएशन आप कितना कर देंगे? Cos theta. Equation number two दे देंगे आप इसको। And from equation two divided by equation one, two को वन से डिवाइड करने पर आपको मिलेगा d y by d x. थोड़ा सा डायरेक्ट कैलकुलेट कर लेते हैं, थ्री ए से थ्री ए कैंसिल होगा, स्क्वायर से ये वाला पार्ट कैंसिल, फाइनली क्या मिलेगा बच्चों? माइनस का टेन थीटा। कर लोगे इतनी सी कैलकुलेशन? बट पॉइंट के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग, थीटा के ऊपर बात करें तो d y by d x at theta is equal to pi by four given है क्वेश्चन में, तो ये आ जाता है tan pi by four minus one. This is the slope of tangent. यहीं क्लियर कर देता हूं, क्या कहलाएगा ये? स्लोप ऑफ टेंजेंट। और जब स्लोप ऑफ टेंजेंट आपके पास आ गया बच्चों, तो इसी से आप स्लोप ऑफ नॉर्मल को भी बड़ी आसानी से लिख सकते हैं। वेरी सिंपल, अभी अभी लिखाया minus one upon d y by d x at theta is equal to pi by four, जो कि हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। तो ये स्लोप ऑफ नॉर्मल बन गया आपका minus one equal to one. ठीक, अब जो दोनों के स्लोप, टेंजेंट नॉर्मल दोनों के स्लोप जब हमारे पास आ गए तो उनका इक्वेशन भी हम फाइंड कर सकते हैं। सोचो इसमें इक्वेशन कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला तो अभी अभी लिखाया मैंने, y minus y one, slope of tangent x minus x one, tangent का इक्वेशन आ जाएगा इसी प्रकार से नॉर्मल का। लेकिन ध्यान रखो बच्चों, किसी भी क्वेश्चन के अंदर जब आप इक्वेशन ऑफ टेंजेंट की बात करते हैं तो किन किन चीजों की जरूरत है, पहले दिमाग में उसको सेट करो। Y minus y one d y by d x at a point, at a point x minus x one. Equation of tangent निकालने के लिए सबसे पहली चीज आपके पास वो पॉइंट होना चाहिए जिसके ऊपर टेंजेंट डाला जा रहा है, तो यानी x one y one required है और साथ में स्लोप रिक्वायर्ड है। स्लोप हमारे पास आ चुका है लेकिन अभी पॉइंट हमारे पास नहीं आए हैं। तो इस क्वेश्चन के अंदर पॉइंट कहाँ से और किस तरीके से आएंगे थोड़ा सा सोचो। ये देखो theta is equal to pi by four, जैसे ही कर्व के पैरामेट्रिक फॉर्म के अंदर आप डालेंगे तो ये कोऑर्डिनेट्स में कन्वर्ट होगा बच्चों। x तो कन्वर्ट हो जाएगा एक्स वन में, जब आप लिखेंगे a cos cube pi by four, और y convert हो जाएगा वाई वन में a sine cube pi by four. Sine pi by four cos pi by four अच्छे से जानते हैं, आ गया एक्स वन वाई वन। और जैसे ही एक्स वन वाई वन आता है आप यहाँ पर पुट करते हुए आंसर ला सकते हैं और इसी प्रकार से स्लोप ऑफ नॉर्मल निकाल सकते हो। पॉइंट नहीं बदलेगा, पॉइंट वही रहेगा, केवल स्लोप बदलेगा।
minus one upon d y by d x at a point P x minus x one के साथ, पॉइंट वही। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा लेवल नहीं है, टू मार्क लेवल पे ऐसी कोई चीज़ आ जाए फटाफट से इसका आंसर निकालो। कुछ और क्वेश्चंस को देखें बच्चों, जैसे ये क्वेश्चन है, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत क्लियर एक एक पॉइंट दिया हुआ है क्वेश्चन में। Find a point on the curve, curve के ऊपर पॉइंट फाइंड करके बताना है जहां tangent is parallel to the chord joining the two points. एक टेंजेंट कॉर्ड के पैरेलल है और वो कॉर्ड दो पॉइंट से पास कर रही है। तो जब टेंजेंट क्वेश्चन में गिवन नहीं है, tangent is parallel to the chord, अगर हम लोग बात करें बच्चों तो इसका क्या मीनिंग हुआ? टेंजेंट भी अपने आप में एक लाइन है, कॉर्ड भी अपने आप में एक लाइन है, और दो लाइन पैरेलल होने का मतलब बहुत अच्छे से जानते हैं M one is equal to M two, simple. दो लाइन पैरेलल, टेंजेंट कॉर्ड। अब बात आती है टेंजेंट के स्लोप की, तो टेंजेंट का स्लोप आपको कहां से मिलेगा? ये रहा कर्व का equation, d y by d x तुरंत नजर आ रहा है यहां से। देखो एम वन की value, slope of tangent parallel अगर चलते जाते हैं तो d y by d x, चलो इसको रिप्रेजेंट करते हैं पहले। एम वन हो गया स्लोप ऑफ टेंजेंट और एम टू कॉर्ड का स्लोप, एक ऐसी लाइन जो दो पॉइंट से पास कर रही है वो क्या होती है, y two minus y one upon x two minus x one. यहां से आप फाइंड करेंगे, सिंपल। और इसके साथ क्वेश्चन को आगे बढ़ाओ, एक्स वन वाई वन आपको मिल जाएंगे। तो d y by d x at first कितना हुआ, ट्वाइस एक्स माइनस टू, ये आ गया डिफ्रेंशिएशन। फिर y two minus y one कर लो इधर, y two minus y one, four minus zero and four minus two, तो फाइनली बच्चों ये आ जाता है आपके पास टू। इसको सॉल्व करने के बाद टू से two cancel, x is equal to कितना आ जाएगा, इसको डिवाइड करने के बाद ये हो जाता है आपका x is equal to three. देख लो एक बार, टू टू जा फोर, टू तो ये कैंसिल हुआ और टू कैंसिल होने के ये डिवाइड करोगे वन आएगा, minus two plus one, x is equal to three. और x is equal to three आने पर उस ये वैल्यू आप यहाँ पुट करें, y हमेशा कर्व के इक्वेशन से मिलेगा, तो y is equal to three minus two square, तो ये आ जाता है वन का स्क्वायर वन। तो वो जो पॉइंट निकल के आएंगे बच्चों वो होंगे थ्री कॉमा वन, ये आपका फाइनल आंसर होगा। तो कर्व के ऊपर ये पॉइंट होंगे three comma one. Simply presentation के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ हल्का सा चेंज ये हो सकता है बच्चों कि आप सबसे पहले उस कर्व के ऊपर एक पॉइंट अज्यूम कर लें एक्स वन वाई वन और उसके साथ क्वेश्चन को चलाओ, तो क्या चेंजेस आएगा थोड़ा सा ये क्लियर कर देता हूं। देखो अगर जो पॉइंट हमें फाइंड करना है, find a point on the curve ये थोड़ा सा अगर ऐसे भी आप दे सकते हो, इसमें भी कोई कमी नहीं है, एक्सेप्टेबल है। और थोड़ा सा अगर आप इतना लिख दें let x one y one on the curve, तो और परफेक्शन के साथ आप आगे बढ़ते हैं, let x one y one on the curve. अब एक्स वन वाई वन जो कि कर्व के ऊपर है, जिस पर, जिस पॉइंट के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ हो रहा है, तो इसके साथ आगे बढ़ेंगे तो dy by d x at a point find करना पड़ेगा, यानी कि इस पॉइंट के ऊपर dy by D x की वैल्यू, तो x की जगह क्या आ जाएगा, एक्स वन आ जाएगा। एक्स वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री, और x one is equal to three आप यानी कि उसको कैसे और रिप्रेजेंट करना होगा, since point x one y one lie on the curve, lie on the curve, presentation के पॉइंट ऑफ व्यू से इस चीज को ले रहे हैं, अदरवाइज यूँ तो आंसर आ चुका था। अब एक्स वन वाई वन अगर कर्व के ऊपर लाई कर रहा है, इसका मतलब कर्व के इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, तो ये आ गया एक्स वन माइनस टू का होल स्क्वायर। अब जब एक्स वन की वैल्यू बच्चों आप यहाँ पुट करते हैं, ये वाला पार्ट, ये देखो वाई वन, तो जैसे ही आप एक्स वन की वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ से आपको वाई वन मिल जाएगा, ये पॉइंट हो गया। तो कुछ स्टूडेंट डायरेक्टली भी निकालते हैं, छोटा क्वेश्चन है इसलिए नंबर कटने के चांसेस नहीं है, और एक्यूरेट प्रेजेंटेशन के साथ जाना चाहते हो तो कुछ एक्स वन वाई वन को मानते हुए ये प्रेजेंटेशन दे सकते हो। चलो कुछ मेजर क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। जैसे ही क्वेश्चन है सिंपल, कैलकुलेशन खास नहीं है, बट कंसेप्ट, और यहाँ जो चीज डिस्कस कर रहे हैं इससे आगे भी काफी सारे बड़े क्वेश्चन कंप्लीट होने वाले हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर नाइन, टेन, इलेवन लगातार तीन क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल इसी लैंग्वेज के साथ है। क्वेश्चन क्या है जरा देखो, find the equation of all lines, किसकी बात कर रहा है, एक एक पॉइंट के साथ चलते हैं। Find the equation of all line, जैसे इसने लाइन की इक्वेशन की बात की तो लाइन के इक्वेशन का जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला वो दिमाग में आया, y minus y one m x minus x one, x minus x one. यानी इस लाइन का इक्वेशन फाइंड करने के लिए आपको दो चीजों की जरूरत है, एक तो इस लाइन का स्लोप रिक्वायर्ड है, साथ में एक्स वन वाई वन जहाँ से कि ये लाइन पास कर रही है। तो देखो लाइन का स्लोप तो गिवन है बच्चों, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, स्लोप ऑफ लाइन क्वेश्चन में दिया हुआ है, कितना है, माइनस वन। अभी कॉपी नहीं करना, अभी केवल एक स्टार्टिंग थॉट थिंकिंग प्रोसेस के साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो ये लाइन का इक्वेशन आपने लिखा, स्लोप ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है लाइन का, हमें पॉइंट रिक्वायर्ड है, तो पॉइंट के हिसाब से अब थॉट को आगे बढ़ाते हैं हम लोग।
ये x1 y1 किस तरीके से आपको मिलेंगे, इसके लिए क्वेश्चन में क्या कंडीशन है उस कंडीशन को जज करना पड़ेगा, और वो कंडीशन आगे लिखी हुई है। देखो, all lines having slope minus one that are tangent to the curve, ये सभी लाइन कर्व के ऊपर क्या है, टेंजेंट है। टेंजेंट यानी कि उस कर्व को टच कर रही है। तो यहाँ से कंक्लूजन आपको निकालना पड़ेगा बच्चों, और वो कंक्लूजन क्या है सोचो। ये देखो, फिर से इस चीज को मैं लेता हूं। अभी फिलहाल ये एक लाइन जिसका स्लोप अगर मान लो थोड़ी देर के लिए माइनस वन कंसिडर करूं, तो ये सभी लाइंस, और ऐसे बहुत सारी लाइंस हैं, लेकिन यही लाइन जब कर्व को टच कर जाएगी, इस पॉइंट के ऊपर टच कर जाएगी बच्चों, तो क्या कहलाई ये लाइन? ये लाइन टेंजेंट कहला रही है। लाइन का जो फॉर्म है वो नहीं बदल रहा है, स्लोप नहीं बदल रहा है, तो लाइन का स्लोप और टेंजेंट का स्लोप दोनों क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है। तो इसका मीनिंग ये निकल के आता है कि all lines identical with tangent, tangent और लाइन दोनों क्या है, सेम है, और जब दोनों सेम है तो उनका स्लोप भी क्या होगा, सेम होगा। लेकिन कैलकुलेशन वाइज जब स्लोप की बात करते हैं बच्चों, तो लाइन का स्लोप अलग तरीके से हम निकालते हैं, टेंजेंट का स्लोप अलग तरीके से निकालते हैं। तो क्या प्रेजेंटेशन होगा, अब जरा इसके ऊपर आते हैं हम लोग। देखो क्वेश्चन के अंदर जो चीज गिवन है सबसे पहले उसके ऊपर फोकस करें हम लोग। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, टेंजेंट और लाइन इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग दोनों सेम है, तो आप इस जगह लिख सकते हैं एक छोटा सा statement, all lines, all lines identical, identical with tangent, ये छोटा सा पार्ट लिख दो विद टेंजेंट। देखो आइडेंटिकल यानी सेम, जब सभी लाइंस टेंजेंट के समान है, एक जैसी हैं, तो इसका मतलब ये हो जाता है बच्चों slope of line, slope of line is equal to slope of tangent. यहां से क्वेश्चन को पकड़ना है, स्लोप ऑफ टेंजेंट। अब लाइन का स्लोप आपको दिया हुआ है माइनस वन, और टेंजेंट का स्लोप हम निकालते हैं dy by D x के थ्रू। बस इतना ध्यान रखो, टेंजेंट की बात करें तो dy by D x, line की बात करें तो दो तरीके, m is equal to tan theta, y two minus y one upon x two minus x one, line का इक्वेशन डायरेक्ट दे दे तब भी हम लोग लाइन को हमने टू डी में अच्छे से पढ़ रखा है, स्लोप हर तरीके से निकाल लेंगे। तो minus one is equal to d y by d x, step by step आगे बढ़ते जाओ, चीजें दिखती चली जाएंगी बच्चों। तो ये minus one d y by d x कहां से आता है, कर्व के इक्वेशन से।
कहाँ से मिलेगा? ये रहा y equal to one upon x minus one curve का इक्वेशन। यहाँ से आप dy by D x calculate करते हुए यहाँ पुट कर दो और फिर उसके बाद सिर्फ कैलकुलेशन है। तो dy by d x direct कर दो, वन अपॉन एक्स का क्या होता है? Minus one upon x square, तो ये बना एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। यहाँ से बच्चों आपको एक्स मिल गया और जैसे ही एक्स मिलेगा तो x की वैल्यू कर्व के इक्वेशन में पुट करते ही y मिलेगा। पॉइंट आ गया, स्लोप ऑलरेडी हमारे पास है, लाइन का इक्वेशन बन जाएगा। तो माइनस से माइनस कैंसिल, ये x minus one का whole square is equal to one. दोबारा से लिखते हैं, x minus one का whole square is equal to one, तो x minus one is equal to plus minus one. बच्चों एक बार वन के साथ प्रेजेंटेशन लें, x minus one is equal to one और x minus one is equal to minus one. तो ये तो हो जाता है बच्चों आपका x is equal to two और ये हो जाता है x equal to zero. तो दो पॉइंट निकल के आएँगे। अब इन दोनों x equal to to और जीरो के कॉरस्पॉन्डिंग y की वैल्यू निकाल लो कर्व के इक्वेशन से, ये दिख रहा। तो जैसे ही x is equal to two curve के इक्वेशन में पुट करेंगे तो y की वैल्यू आ जाती है बच्चों वन, और ये x equal to zero put करते ही y की वैल्यू आ जाती है माइनस वन। देख लो एक बार अच्छे से, ये x की वैल्यू हमने निकाली इस स्टेटमेंट के according, x is equal to two पर y की value one, x is equal to zero पर y की वैल्यू माइनस वन। दो पॉइंट आ जाते हैं, कितने? दो पॉइंट। इनको ऐसे रिप्रेजेंट कर दो। तो first point P one two comma one and another point P two zero comma minus one. अभी क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ है, उसने लाइन का इक्वेशन पूछा है आपसे, find the equation of all lines. तो we know that equation of a line y minus y one, slope of line m से रिप्रेजेंट कर दो x minus x one. अब आप पहले फर्स्ट पॉइंट के ऊपर रिप्रेजेंट करेंगे बच्चों, equation of line at a point, at a point P1 निकाल लोगे, इतना सा काम कर लोगे। स्लोप कितना लेंगे जो कि क्वेश्चन में गिवन था, और ये जो दो पॉइंट आपके पास आए इन दोनों के ऊपर आप इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। एक ले लेना टू कॉमा वन और फिर आप क्या कैलकुलेशन कर लेना जीरो कॉमा माइनस वन के साथ। और स्लोप कितना कंसिडर करना है ये क्लियर कर दूं। देखो ये स्लोप क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, लाइन का स्लोप कितना है माइनस वन। बस इसके बाद अब ये दोनों स्टेटमेंट के साथ यहाँ वैल्यूज पुट करते हुए, जैसे एक पार्ट में लिख देता हूँ y minus y one minus one and x minus two. Clear करूं, यहां पर आंसर मत छोड़ देना, इसका जो जनरल फॉर्म है उसके साथ कैलकुलेशन करना। जैसे माइनस एक्स इधर आ गया बच्चों, plus x plus y and two plus two and plus one, तो ये आपका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा x plus y equal to three. Similar आप यहाँ कर लेना। ये क्वेश्चन देखो बच्चों, find point on the curve, इस कर्व के ऊपर वो फाइंड, वो पॉइंट फाइंड करके बताने हैं जहां पर टेंजेंट, एक क्वेश्चन तो बनता है parallel to the X axis के साथ, फिर दूसरा क्वेश्चन है आपके पास parallel to the Y axis के साथ। तो ये कंडीशन अभी अभी मैंने लिखा है। जब भी कोई टेंजेंट एक्स एक्सिस के पैरेलल होता है तो उसकी कंडीशन क्या है बच्चों, d y by d x equal to zero. इस कंडीशन को यूज में लेते हुए हम पॉइंट फाइंड करेंगे। और इसी तरीके से parallel to the Y axis की हम बात करें तो d x upon d y equal to zero, यहां से आप पॉइंट फाइंड करेंगे। तो दोनों ही कंडीशन में अगर हमें मस्ट नीड आ रहा है तो वो किसका है, differentiation d y by d x derivative. तो फ्रॉम इक्वेशन ऑफ कर्व, यहां से आप क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, x square upon nine plus y square upon sixteen is equal to one. Differentiation करना है बच्चों, बहुत simple, two x upon nine and two y upon sixteen d y by d x, और यहाँ और वन का डिफरेंशिएशन क्या हो गया, जीरो हो गया। यहाँ से पहले d y by d x की वैल्यू निकालें, देखो टू तो कॉमन आके कैंसिल हो जाएगा बच्चों, हट जाएगा। और फाइनली यहाँ से जो d y by d x की वैल्यू आपको मिल रही है वो क्या है, देखो ये वाला पार्ट राइट हैंड साइड में लेके जाओगे माइनस एक्स बाई नाइन और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे, ये स्टेप बाय स्टेप बता देते हैं। एक्स बाई नाइन को इधर लाए और वाई बाई सिक्सटीन को आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, सिक्सटीन अपॉन वाई। फाइनली आप इसको लिख सकते हैं minus sixteen upon nine x upon y. This is the slope of tangent. और स्लोप ऑफ टेंजेंट जब parallel to the x axis की बात करेंगे तो dy by D x क्या होगा बच्चों, जीरो होगा। थोड़ा लैंग्वेज काम में ले लेना। The tangent is parallel to the x axis so that dy by dx equal to zero, और ये आपने इसको जीरो किया बच्चों। सेपरेट बताते हैं या कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। टेंजेंट, थोड़ा सा लैंग्वेज काम में लेते हुए, tangent is parallel to the x axis, this implies dy by dx is equal to zero. अब ये dy by dx की वैल्यू उठाओ, यहां पुट करो, minus sixteen by nine x upon y is equal to zero. Finally यहां से आपको x की वैल्यू मिलती है बच्चों जीरो, और जैसे ही x की वैल्यू जीरो आप यहाँ पुट करेंगे कर्व के इक्वेशन, y हमेशा कर्व के इक्वेशन से मिल जाना, put in equation of curve, तो ये कर्व के इक्वेशन में पुट किया जीरो, तो y square is equal to sixteen, At x equal to zero y square is equal to sixteen, y की वैल्यू प्लस माइनस फोर। तो दो पॉइंट निकल के आ जाते हैं बच्चों यहाँ से। फर्स्ट पॉइंट हो जाएगा zero comma four and another P two zero comma minus four. तो दो पॉइंट ऐसे होंगे जिस पर खींचा गया टेंजेंट एक्स एक्सेस के क्या होगा, पैरेलल होगा। अब देखो इस वाले पार्ट को यहीं डिस्कस कर ले, सिंपल सा है। इस बार क्या करना है, parallel to the y axis d x upon d y को जीरो करना है। तो जो भी इसका रेसिप्रोकल वैल्यू है d y by d x का जस्ट उल्टा, यानी कि nine y upon minus sixteen x को जीरो करना है, तो y की वैल्यू जीरो आएगी इस बार इस कंडीशन में। और y equal to zero put करने पर x की वैल्यू हो जाएगी बच्चों प्लस माइनस थ्री। तो वहां जो पॉइंट निकल के आएंगे x equal y equal to zero पर, कर पाओगे इतना सा? देखो जैसे हमने यहाँ पर इसका जस्ट रेसिप्रोकल डाला तो y की वैल्यू जीरो होगी, x की वैल्यू प्लस माइनस थ्री होगी, यानी थ्री कॉमा जीरो और माइनस थ्री कॉमा जीरो, यहाँ पर भी आपको दो पॉइंट मिलेंगे। बट अब इसके बाद जितने भी क्वेश्चंस मैं ले रहा हूँ बच्चों, ऑल आर वेरी इंपॉर्टेंट। सभी क्वेश्चंस को बहुत अच्छे परफेक्शन के साथ आप लोगों को कंप्लीट करना है। आ चुके हैं ये क्वेश्चन, ये माइनर में काफी पूछा जाता है इसलिए इसको मैं ले रहा हूं यहाँ पर। देखो find the point on the curve, वापस से वही चीज देखो, कर्व के ऊपर पॉइंट फाइंड करना है, at which the slope of the tangent, slope of the tangent is equal to the y coordinate. बहुत क्लियर दिया हुआ है भाई, देखो slope of tangent, slope of tangent is equal to the y coordinate, y coordinate, और y coordinate के साथ इसको आप इक्वल कर दो। ये सिंपल सा क्वेश्चन। स्लोप ऑफ टेंजेंट का मतलब हो गया dy by D x, और y coordinate का मतलब है बच्चों, ये y coordinate तो आपको डायरेक्टली दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है देखो, y is equal to कितना है, x cube. यहां से क्वेश्चन को आगे बढ़ाएंगे हम लोग, तो dy by D x इसी कर्व के इक्वेशन से dy by D x कितना हो गया, three x square equal to x cube. इसको सॉल्व कर लो, minus x cube is equal to zero, x square common, और यहां बच जाता है आपके पास three minus x, x square common लेने के बाद तो x equal to zero and x is equal to three, और x equal to zero पर y की वैल्यू कर्व के इक्वेशन से जीरो आ जाती है, और ये वैल्यू जैसे थ्री आप पुट करते हैं, थ्री क्यूब यानी ट्वेंटी सेवन, यानी ये दो पॉइंट आ जाते हैं आपके पास, point P one and P two.
अब इसके बाद ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार आ चुका है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है देखो ध्यान से। फॉर द कर्व, इस कर्व के लिए find all the point at which the tangent passes through the origin. Tangent passes through the origin, ये टेंजेंट जो कि ओरिजिन से पास कर रहा है बच्चों, और ये ले लेते हैं हम कर्व का इक्वेशन। ये curve y is equal to four x cube minus two x to the power five. तो इस कर्व के ऊपर वो सब पॉइंट फाइंड करके बताने हैं जिन पर खींचा गया टेंजेंट कहां से पास कर रहा है, जीरो कॉमा जीरो से पास कर रहा है। ओके, देखो find all the point at which the tangent passes through the origin. तो उन सभी पॉइंट्स को हम मान लेते हैं एक्स वन वाई वन थोड़ी देर के लिए। तो टारगेट है x one y one find करना। कर्व का इक्वेशन है आपके पास y is equal to four x cube two x to the power five. तो इस कर्व के ऊपर point x one y one क्या होंगे, तो क्या थ्योरी अप्लाई की जा सकती है। दो प्रोसेस है इस क्वेश्चन को करने के लिए। देखो सबसे पहले उसी पार्ट को डिस्कस कर लेते हैं, इजी भी रहेगा, इसके ऊपर क्वेश्चन हमने किए हैं। सबसे पहले बच्चों ये कर्व को भूल जाओ, एक लाइन जो कि ओरिजिन से पास हो रही है और साथ में एक पॉइंट आपने जो अज्यूम किया है एक्स वन वाई वन। तो इस लाइन को अगर बहुत ध्यान से देखें तो इस लाइन का स्लोप आपको नजर आएगा y two minus y one upon x two minus y x one. और यही लाइन जब कर्व को टच कर जाती है तो ये बना टेंजेंट। तो टेंजेंट का स्लोप बड़े आसानी से निकाल सकते हो, कहां से, कर्व के इक्वेशन से, d y by d x. तो थोड़ा सा इसको इस तरीके से लिखते हैं हम लोग, इसको नाम दे दो ओ, इसको नाम दे दो पी। एक्चुअल में थ्योरी वही लग रही है जो इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमने डिस्कस की। The line O P identical with tangent, ऐसे लिखो इसको, line O P identical, identical with tangent, यानी लाइन ओपी और टेंजेंट बोथ आर सेम, दोनों सेम है, तो दोनों का स्लोप भी क्या होगा, सेम होगा। लाइन का स्लोप की अगर बात करें बच्चों, अब यहां लिख लो इसको, slope of line OP is equal to slope of tangent, slope of tangent at a point. Okay, slope of line y two minus y one upon x two minus x one से आप निकालेंगे तो ये हो जाएगा y one minus zero upon x one minus zero. Okay, slope of tangent यहां से डायरेक्ट दिख रहा है बच्चों, चाहो तो लिख सकते हो या सेपरेटली उसको बता दो। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या बन रहा है, d y by d x, इतना तो लिख ही पाएंगे। कितना बना देखो, twelve x square minus ten x to the power four, twelve x square minus ten x to the power four. But at a point बात कर रहे हैं, यानी कि पॉइंट है एक्स वन वाई वन, तो एक्स की जगह आप एक्स वन कंसिडर करेंगे और यहां से इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो। तो y one is equal to x one को क्रॉस मल्टीप्लाई करो, twelve x one cube minus ten x one to the power five, इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन। देखो सबसे पहले आपने क्या किया, एक पॉइंट अज्यूम किया, लाइन ओ पी और टेंजेंट बोथ are same है, तो दोनों को स्लोप को इक्वल कर दिया। लाइन का slope by formula y two minus y one upon x two minus x one. ये जो चीज है ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है, slope of tangent at a point, वो हमने कैलकुलेट किया और क्रॉस मल्टीप्लाई करते हुए इस इक्वेशन पे पहुंच जाओ। इसके आगे का काम बहुत सिंपल है। अब एक्स वन वाई वन हमें निकालना है, तो एक सिंगल इक्वेशन से तो सॉल्व होना नहीं है। इसके लिए आप क्या करेंगे बच्चों, एक इक्वेशन और निकालेंगे यहां से। Point P x one y one lie on the curve, देख रहे हो ये पॉइंट कर्व के ऊपर लाई करता है, यानी ये पॉइंट इस कर्व के इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। और सेटिस्फाई करने के बाद जो इक्वेशन बनेगी, थोड़ा लैंग्वेज काम में लेना, point x one y one lie on the curve, lie on the curve. So ये पॉइंट कर्व के इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। ये आप लिखेंगे four x one cube minus two x one to the power five, equation number two. और इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट करते हुए y one equal to this, y one equal to this, x one की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, चलो इसी पार्ट को यहाँ लेते हैं हम लोग। अब ये ग्राफ वाला पार्ट हटा देते हैं बच्चों, यहीं सॉल्व कर लेंगे दोनों चीज। एक रफ ग्राफ था जिसको क्वेश्चन को समझने के लिए आपने बनाया, हालांकि कोई खास इसकी आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट भी अगर आप बढ़ते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर इसके बाद from equation first and second, from equation first and equation second, दोनों को इक्वल करते हुए इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। तो twelve x one cube minus ten x one to the power five is equal to four x one cube minus two x one to the power five. यहां से आपको एक्स वन की वैल्यू मिल जानी है बच्चों, ये देखो बड़ी आसानी से, सेम पावर है, सॉल्व होती जाएंगी। X one cube x one cube twelve minus four eight x one cube आ गया, और इधर ये माइनस टू प्लस, तो ये हो जाएगा बच्चों minus eight x one to the power five. कितना कॉमन आ रहा है देखो, eight x one cube common निकाल लो, ये हो गया one minus x one square equal to zero, और फैक्टर करते हुए one plus x one and one minus x one is equal to zero. तो ओवरऑल एक्स वन की आपके पास बच्चों तीन वैल्यूज आ जाती हैं, zero, one and minus one. और ये तीनों वैल्यूज आप इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे। है कर्व का इक्वेशन, लेकिन पॉइंट सेटिस्फाई कराते हुए एक्स वन वाई वन के ऊपर क्वेश्चन कर रहे हैं। Put in equation number two, put in equation number two और कॉरस्पॉन्डिंग वाई की वैल्यूज मिलती चली जाएंगी बच्चों। तो जीरो पर जीरो, वन पर टू आ जाएगा, माइनस वन पर माइनस टू आ जाएगा। तो ओवरऑल थ्री पॉइंट आते हैं, प्रेजेंट करना इसको, मेजर क्वेश्चन है। And P two one comma two and P three minus one comma minus two. तो ओवरऑल कर्व के ऊपर थ्री पॉइंट आपको मिलने वाले हैं। कितने पॉइंट मिलेंगे? थ्री पॉइंट्स आपको मिलेंगे जिन पर खींचा गया टेंजेंट ओरिजिन से पास करेगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ध्यान से और बहुत अच्छे से इसको इसी प्रेजेंटेशन के साथ आप लोग कंप्लीट करना। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं वापस से। ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। देखो, find the equation of normal. Normal का इक्वेशन फाइंड करना है या टेंजेंट का, दो चीजों की जरूरत होती है, स्लोप और पॉइंट की। To the curve which are parallel to the line. ना तो पॉइंट आपके पास डायरेक्टली है, ना स्लोप आपके पास डायरेक्टली है, दोनों कैलकुलेट करने हैं। उसके लिए कंडीशन क्वेश्चन में गिवन है। कर्व के ऊपर to the curve which are parallel to the line, find the equation of normal to the curve which are parallel. कौन है parallel? Normal. Normal is parallel to the line. ये क्वेश्चन में दिया हुआ है बच्चों, आपको उस कंडीशन को पकड़ना पड़ेगा जिससे कि क्वेश्चन आगे मूव करता है। तो normal is parallel to the line, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, to the line. Very simple. अब यहां से चीज जज कर पाओगे, बहुत क्वेश्चन कर लिए ऐसे। नॉर्मल लाइन के पैरेलल, यानी कि slope of normal, slope of normal is equal to slope of line. ठीक है, पैरेलल होने की वजह से नॉर्मल का स्लोप और लाइन का स्लोप दोनों क्या होंगे? इक्वल होंगे। अब बात करते हैं नॉर्मल के स्लोप की, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं minus one upon d y by d x से। और लाइन का स्लोप जब लाइन गिवन हो डायरेक्टली आप निकाल लो, माइनस कॉफिशिएंट ऑफ एक्स जो कि है one and coefficient of y with sign लेना होता है जो कि है फोर्टीन। तो बहुत ध्यान से देखो, नॉर्मल का स्लोप आपके पास आ चुका है, कितना है? Minus one by fourteen. Direct ये सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट किया इसको लिखकर। तो एक चीज तो आ गई बच्चों, लेकिन अभी हमारे पास पॉइंट नहीं है और पॉइंट को कैलकुलेट करने के लिए इसी इक्वेशन को आप काम में लेंगे। बहुत सिंपल, पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखो माइनस से माइनस कैंसिल होगा, जस्ट इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो dy by d x equal to कितना हो गया? फोर्टीन। और dy by D x की वैल्यू आप कर्व के इक्वेशन से निकाल लो यहाँ से, ये देखो तो dy by d x is equal to हो जाता है three x square and plus two equal to fourteen. इसको सॉल्व कर लो तो ये आ जाता है आपका ट्वेल्व, ये फोर, तो x is equal to plus minus two. और x की ये वैल्यू जैसे ही आप कर्व के इक्वेशन में पुट करेंगे बच्चों, x is equal to two curve के इक्वेशन में पुट करें तो यहाँ से मिल जाएगा आपको y is equal to eighteen और x is equal to minus two पर आपको मिल जाएगा y is equal to minus six. तो दो पॉइंट निकल के आएँगे, two comma eighteen and another point P two minus two comma minus six. ठीक, पॉइंट आ गए, स्लोप आ गया। अब नॉर्मल का इक्वेशन बड़ी आसानी से हम लोग निकाल पाएँगे और इतना काम अब तुम्हें करना है। ये फॉर्मूला होगा आपका y minus y one minus one upon d y by d x, slope of normal, normal का इक्वेशन पूछा ना उसने, and x minus x one. ये देखो पहले फर्स्ट पॉइंट के ऊपर निकालना x one y one, slope of normal जो कि आपको डायरेक्टली पिक करना है, कहां से, ये रहा minus one upon d y by d x की value minus one by fourteen, ये पुट करनी है और इन दोनों पॉइंट के ऊपर नॉर्मल का स्लोप, नॉर्मल का इक्वेशन आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। अब इसी क्वेश्चन में बच्चों, जो कि बुक के अंदर भी दिया हुआ है, बिल्कुल लगभग यही है, बस फर्क सिर्फ इतना है, नॉर्मल की जगह वो टेंजेंट दे रखा है, नॉर्मल की जगह क्या दिया है, टेंजेंट। देखो इसको रीड करते हैं, find the equation of the normal की जगह इस बार मैं टेंजेंट की बात कर रहा हूं, to the curve which are parallel to the line. तो कितना सा चेंज आएगा, tangent is parallel to the line, it means slope of tangent is equal to slope of line. और बिल्कुल इसी तरीके से आगे मूव कर जाओ। बहुत सिंपल क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है मैं रीड कराता हूं, देखो ये क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे से विद कैलकुलेशन कंप्लीट करेंगे अभी हम लोग, है ना। जो क्वेश्चन बताया और इस क्वेश्चन में डिफरेंस है केवल इस वर्ड का और कर्व के इक्वेशन का और इन सब चीजों का, बट प्रोसेस वही रहेगा, मेथड वही रहेगा। तो गिवन है क्वेश्चन में आपको, देखो given tangent is parallel to the line Tangent is parallel to the line. ये meaning slope of tangent dy by dx is equal to slope of line, जो कि स्लोप ऑफ लाइन डायरेक्ट मैंने तुम लोगों को कहा minus coefficient of x upon coefficient of y, coefficient of y minus two. ये आ गया बच्चों स्लोप ऑफ टेंजेंट आपके पास dy by dx is equal to कितना, minus minus plus two. Slope तो आ गया, पॉइंट की बात करें सेम प्रोसेस चलाना है जैसा इससे पहले वाले क्वेश्चन में बताया। From equation of curve dy by d x आप निकालेंगे बच्चों, है ना। इसी क्वेश्चन में आगे बढ़ते जाते हैं तो रूट एक्स का differentiation one upon two root x, chain rule लगाते हुए आगे बढ़ेंगे, minus two into three equal to two. यहाँ कैलकुलेट करेंगे, x की वैल्यू मिलेगी आपको x is equal to forty one upon forty eight. कर पाओगे इतनी सी कैलकुलेशन? और जैसे ही x की वैल्यू बच्चों आप यहाँ पुट करेंगे तो y इक्वल टू मिलेगा आपको three by four. y equal to कितना, थ्री बाई फोर। और x y आ गया, स्लोप हमारे पास है तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ये बन गया आपका y minus y one d y by d x and x minus x one. ये पॉइंट डाला हमने, वाई वन कितना है three by four, d y by d x ये दिया हुआ कितना है टू, और x minus x one, x one है आपके पास forty one upon forty eight. इसको सिंप्लीफाई करना, जर्नल फॉर्म में आंसर देना है x plus b y plus c equal to zero की फॉर्म में। ओके, तो ये भी एक बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। चलो फिर से नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास ये आता है, देखो एंगल बिटवीन टू कर्व जो हम लोगों ने पढ़ा था उसी के ऊपर बेस्ड है। <clears throat> Prove that given two curves cut at right angle, दो कर्व एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट करते हैं, कब? जब eight k square is equal to one होगा। क्वेश्चन को दो तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं बच्चों, बहुत अच्छे से पता है कि जब दो कर्व एक दूसरे को राइट एंगल पे कट करेंगे तो कंडीशन होती है हमारी m one m two is equal to minus one. तो m one m two equal to minus one से या तो ये कंडीशन प्रूव कर दो या फिर eight k square equal to one को यूज में लेते हुए एम वन एम टू की वैल्यू माइनस वन प्रूव कर दो। दोनों तरीके से क्वेश्चन को वाइस वर्सा किया जा सकता है। चलो कैसे क्वेश्चन होगा ध्यान देना, एक अच्छा क्वेश्चन है। फर्स्ट कर्व सी वन जो कि क्वेश्चन में गिवन है x is equal to y square and another curve c two is equal to दिया हुआ है x y is equal to k।
कंडीशन दिमाग में आ जाती है right angle m1 m2। अब m1 m2 क्या है मैंने क्लियर किया था तुम लोगों को। M1 का मतलब है slope of tangent on the first curve and m2 का मतलब होगा बच्चों slope of tangent on the second curve, यानी कि dy by D x पहले कर्व से m1 कहलाएगा, दूसरे कर्व से dy by d x m2 कहलाएगा। लेकिन dy by D x जब भी डिस्कस करो एट ए पॉइंट डिस्कस करो, तो इसके लिए सबसे पहले रिक्वायर्ड होगा बच्चों वो पॉइंट जिसके ऊपर आप टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, यानी कि पॉइंट x one y one आपको रिक्वायर्ड होगा। उसी के बाद क्वेश्चन आगे चलेगा। एंड पॉइंट P क्या है असल में? Point P is a intersection point of given two curves. दोनों कर्व एक दूसरे को जहां कट कर रहे हैं वो पॉइंट है। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे पहले हम। ये देखो बहुत simple, x is equal to y square, x की वैल्यू यहां पुट करेंगे, y square क्या बना, y cube, तो ये y आ गया बच्चों k to the power one by three, और y की वैल्यू उठाकर यहां पुट करो तो x की वैल्यू कितनी आ गई, y कितना हो जाएगा टू बाई थ्री। ये पॉइंट आ गया आपका k to the power two by three and k to the power one by three, यानी m1 और m2 इस पॉइंट के ऊपर आप लोगों को डिस्कस करना है। m1 from first curve, m2 from second curve on this point. Now from first curve C1 differentiation करें, x का 1, y square का 2y dy by dx, और यहां से dy by dx calculate किया बच्चों आपने वन अपॉन टू वाई, लेकिन एट ए पॉइंट बात कर रहे हैं हम लोग, अगली स्टेप में लेते हैं। तो dy by dx at a point P, देखो y coordinate क्या है हमारे पास, k to the power one by three, तो ये y की वैल्यू आप यहाँ रिप्लेस करें twice k to the power one by three. अब ये जो चीज बनी बच्चों ये कहलाएगा आपका m1, twice k to the power one by three, equation number one डाल दो इसको। जैसे m1 निकाला बिल्कुल उसी प्रकार से हम m2 कैलकुलेट करेंगे। From second curve x y is equal to k, from second curve c2 x y is equal to k, differentiation, तो इसको सबसे पहले एक्सप्लिसिट फॉर्म में लिख लो k बाई एक्स, फिर डिफरेंशिएशन कर दो सीधा dy by d x, one upon x का differentiation minus one upon x square and dy by d x at a point P जो हमने निकाला इंटरसेक्शन पॉइंट, तो x कोऑर्डिनेट पुट करेंगे, ये रहा x कोऑर्डिनेट, देखो इधर x की वैल्यू कितनी है k to the power two by three, तो k to the power two by three का होल स्क्वायर। ओके, इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं।
dy by d x at a point P, ये देखो k to the power four by three बनेगा बच्चों, और ये k की पावर वन नीचे लाके इसको सॉल्व करके इसको ऐसे लिख लो, k to the power one by three with minus sign, और ये कहलाएगा आपका एम टू। पूरा क्वेश्चन बताएँगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। ओके, अब दोनों कर्व एक दूसरे को राइट एंगल पे कट करते हैं, स्टेटमेंट लिखना, तो both curves cut at right angle, therefore m one m two is equal to minus one. M one हम निकाल चुके हैं बच्चों, ये रहा one upon twice k to the power one by three, one upon twice k to the power one by three into ये एम टू रहा आपके पास, minus k to the power one by three equal to minus one. Solve करना है, माइनस से minus cancel, one, twice in multiply में पावर ऐड होंगी बच्चों, तो के टू दी पावर क्या बन जाएगा, और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो ये बनेगा k to the power two by three. लेकिन अभी भी जो चीज़ हमें प्रूफ करनी थी उससे दूर है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, taking cube both the side, और जैसे ही क्यूब करते हैं बच्चों, वन का क्यूब तो वन सिंपली लिख ही देते हैं, टू का क्यूब एट, और इसका जब क्यूब करोगे तो थ्री से थ्री कैंसिल होगा और आपको मिलेगा एट के स्क्वायर। यही हमें प्रूफ करना था, या यूँ कहते हैं इस कंडीशन को प्रूफ लेते हुए आप माइनस वन पर पहुँच जाओ, बात एक ही है। This is the very important question. तो इस तरीके से बच्चों ये एक्सरसाइज आपकी जो टेंजेंट नॉर्मल है यहाँ पर कंप्लीट होती है। लास्ट में जो करीबन मैंने चार पांच क्वेश्चन बताए हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 18 होगा, 21, 23, 18 नंबर क्वेश्चन मैंने आपको बताया एनसीईआरटी का, ये सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है।